Hey friends welcome in educational channel by Ritashu कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good आज हम सीखने वाले हैं top fifteen daily use English words ऐसे इंग्लिश के वर्ड्स जो कि डेली लाइफ में बार बार यूज़ होते हैं और ये top fifteen हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आए तो please like share and comment ज़रूर करें। इसकी हेल्प से आपकी इंग्लिश वोकेबलरी इम्प्रूव हो सकती है और इन में से जोन सा वर्ड आपको न्यू लगे या जोन सा वर्ड लगे कि आपने फ़र्स्ट टाइम सीखा है, उसको कमेंट बॉक्स में लिखें एंड उस वर्ड को या फिर इन सभी वर्ड्स को अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में, बातचीत में यूज़ करें सो that ये वर्ड्स, ये वोकेबलरी आपके माइंड में सेट हो जाए और आप ढंग से इंग्लिश, सही तरीके से इंग्लिश बोल पाएँ। तो हमारा फ़र्स्ट वर्ड है एनिवर्सरी। क्या है? दोबारा मेरे साथ बोलिए, एनिवर्सरी। एंड इसका मीनिंग है सालगिरह। जब भी किसी की सालगिरह होती है तो हम कहते हैं एनिवर्सरी। नेक्स्ट है एक्चुअली। क्या है? दोबारा मेरे साथ बोलिए, एक्चुअली। एक्चुअली का मीनिंग होता है वास्तव में। वर्ड है हमारा एक्चुअली। थर्ड है हमारा ऑब्वियस। क्या है वर्ड हमारा? ऑब्वियस। ऑब्वियस का मीनिंग है जाहिर, ऑब्वियस। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा इनकम्प्लीट। दोबारा मेरे साथ बोलिए, इनकम्प्लीट। अगेन इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट का हिंदी में मीनिंग है अधूरा। हिंदी में मीनिंग मैं इसलिए लिख रही हूँ सो that आपके इनके मीनिंग समझ में आए और आप इनको सही जगह पर इस्तेमाल कर पाएँ। नेक्स्ट हमारा वर्ड है हेल्पलेस। हेल्पलेस मीन्स मजबूर। क्या है? दोबारा से बोलिए, हेल्पलेस। अगर आप हेल्पलेस या फिर इनकम्प्लीट एक साथ नहीं बोल पा रहे हैं तो इन्हें ब्रेक करके भी बोल सकते हैं, I N N C O M P L E T E, complete, incomplete. ऐसे ही H E L P help, L E double S less, helpless. ठीक है, अगर कोई बड़ा वर्ड बोलने में प्रॉब्लम होती है तो आप ब्रेक कर करके प्रोनाउंसिएशन सीख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा क्रेजी। क्या है? क्रेजी। क्रेजी मीन्स पागल। अगेन बोलिए, क्रेजी। यस। नेक्स्ट है हमारा एवरीवन। अब इसमें भी देखिए E V E R Y every है, then O N E one one, every one. Every one means सब लोग। दोबारा से बोलिए मेरे साथ, every one, right, one time more, every one. Next word है हमारा डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट, अगेन बोलिए डॉक्यूमेंट। एंड डॉक्यूमेंट को हिंदी में कहते हैं दस्तावेज। वर्ड है हमारा डॉक्यूमेंट। नेक्स्ट है हमारा अनबिलीवेबल। बिलीवेबल आप इजीली पढ़ सकते हैं, B E L I E V A B L E, believable. ठीक है, और शुरू में लगा है यू एन, तो अनबिलीवेबल। क्या है वर्ड? अनबिलीवेबल, जिसका हिंदी में मीनिंग है अविश्वसनीय।
अविश्वसनीय, अनबिलीवेबल, राइट। नेक्स्ट है हमारा स्पाइसी। ये तो कई लोगों को पता होगा, और आपने इनमें से कौन सा वर्ड नया सीखा है, फर्स्ट टाइम जाना है, समझा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। एंड इन वर्ड्स को डेली लाइफ में यूज़ करना सो that आपकी इंग्लिश बेटर हो सके। स्पाइसी वर्ड क्या है हमारा? स्पाइसी। स्पाइसी मीन्स मसालेदार। अगेन आप मेरे साथ बोल सकते हैं स्पाइसी। देन है हमारा destroy. Destroy, okay, destroy that means नष्ट करना। डिस्ट्रॉय, अगेन बोलिए डिस्ट्रॉय। देन है हमारा स्नोरिंग। अक्सर लोग घर में खरांटे लेते हैं और हमें नहीं समझ में आता कि खरांटों को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो बहुत ही सिंपल वर्ड है और ये वर्ड है स्नोरिंग। क्या है हमारा? स्नोरिंग, राइट। नेक्स्ट है हमारा अनटचेबिलिटी। क्या है? अनटचेबिलिटी, दैट मीन्स छुआछूत। अनटचेबिलिटी, किसी को अगर हम टच नहीं कर सकते या किसी को कोई ऐसी डिसीज़ हुई है तो हम कहते हैं छुआछूत, उसको हम इंग्लिश में कहते हैं अनटचेबिलिटी, ठीक है, अनटचेबिलिटी। नेक्स्ट है हमारा फीचर्स। फीचर्स यानी कि विशेषताएं। अगेन बोलिए features, F E A T U R E S, features, विशेषताएं, ओके। एंड लास्ट वर्ड है हमारा फिशरमैन। इसको भी आप ब्रेक कर सकते हैं, F I S H E R fisher, M A N man, fisherman, that means मछुआरा। फिशरमैन, मछुआरा। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर पसंद आई हो तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching friends. Bye for now, have a good day, take care.